हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे हैं। मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की चैनलिंग फुल मून की एनर्जी है और ये फुल मून बहुत ही प्यारी एनर्जी को शिफ्ट करके जाएगा। यानी कि न्यू मून की एनर्जी आप सभी को पता था, यानी कि एकदम हायर एनर्जी रही है, बहुत हायर वाइब्रेशंस रहे हैं, बहुत हायर इमोशंस भी रहे हैं। और ये जो new moon I mean full moon जो अब आने वाला है सात को, तो ये फुल मून बहुत ही प्यारी एनर्जी को शिफ्ट करके जा रहा है। तो ये जो फुल मून की एनर्जी है वो रहने वाली है, मैस्कुलिन हो, फेमिनिन हो, या कोई स्पिरिचुअल पर्सन हो, या फिर कोई नया नया इस जर्नी में यानी कि पहला कदम ही रखा हो, उन सब पे ये अलाउ होती है। हालांकि धरती की हर चीज़ पे अलाउ होती है मून की एनर्जी, लेकिन कुछ लोग इस एनर्जीज को रिसीव नहीं कर पाते हैं because उनकी एनर्जी की जो पावर होती है उस चीज़ को ग्रेन करने के लिए या ऑब्जर्व करने के लिए रेडी नहीं हो पाती, क्योंकि उनका पूरा जो सेटअप होता है वो थ्री डी लाइफ में एग्जिस्ट करता है, यानी थ्री डी लाइफ में ही वो इन्वॉल्व ज़्यादा होते हैं, तो जिसकी वजह से उन पे इतना इफेक्ट नहीं पड़ना पड़ता है, पड़ता है लेकिन उनको इतना समझ में नहीं आता है। लेकिन जो हम स्पिरिचुअल साइड से होते हैं या स्पिरिचुअल साइड पे हम वर्क कर रहे होते हैं तो उन लोगों पे इस चीज़ का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। इफ़ेक्ट से मतलब ऐसा नहीं है कि बैड इफ़ेक्ट पड़ता है, अच्छा ही इफ़ेक्ट पड़ता है। तो मैं फिर वापस अपने पॉइंट पॉइंट पे आती हूँ कि फुल मून एनर्जी बहुत प्यारी एनर्जी शिफ्ट हो रही है और यहाँ पे मैस्कुलिन एंड फेमिनिन दोनों ही साइलेंस एनर्जी में जा रहे हैं। जहाँ तक अभी आपके इमोशंस बहुत हाई हो रहे थे, बहुत रनिंग हो रहे थे, बहुत आपको बहुत ऐसी जैसे कि एक रोमांटिक वाली फीलिंग या एक एक बहुत पर्जिंग वाली एनर्जी या एक बहुत ही लोनली वाली एनर्जी, ये जो बहुत सारी मिक्सअप थी, ये जो आप अपने बीते दिनों में फील कर रहे थे, वहीं ये एनर्जी जो शिफ्ट हो रही है वो ये हो रही है कि इन सबको आपने जो अच्छे से फील किया है, अच्छे से ऑब्ज़र्व किया है, खासकर आपने इन चीज़ों पे टॉक्सिक एनर्जी नहीं लगाई है, टॉक्सिक माइंड नहीं लगाया, या फिर मैं कहूँ कि माइंड को इम्पोर्टेंट नहीं दिए बल्कि नहीं दिए बल्कि आपने इन चीज़ों को आ, महसूस किया है बहुत अच्छे से डीप लेवल पे। तो उन लोगों की जो एनर्जी चेंज हुई है वो बहुत ही साइलेंस और बहुत ही डीप जा रहे हैं। डीप से मतलब है कि अपनी सोल की डेप्थ में इतनी गहराई में जा रहे हैं कि जहाँ हर कोई इंसान नहीं पहुँचता, क्योंकि हर कोई ऊपर ऊपर से हर चीज़ों को देखता है। हम हर चीज़ की एक साइड को ही देखते हैं, लेकिन दूसरी साइड भी वहाँ मौजूद होती है जिस पर हमारा ध्यान नहीं जाता। लेकिन ये जो एनर्जी है फुल मून की, ये हमें हर चीज़ की डबल साइड भी दिखाएगी, वन सिंगल साइड भी दिखाएगी और हम इसकी डेप्थ तक पहुँच पाएंगे। अब जो चीज़ आपके सामने दिखाई जा रही है या जो चीज़ आपके सामने आ रही है या कोई काम है, कोई व-, कोई भी एक्स वाई जेड, कोई आपकी जॉब के लिए कुछ भी ऐसा है, तो उस चीज़ में ना आपको एक मोटिव समझ में आ रहा है और उसमें से आपको एक बहुत ही डीप फीलिंग यानी डीप आंसर्स आपको मिलेंगे कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई काम कर रहे थे बहुत टाइम से, डेली रूटीन का टाइम आपका चल रहा था, लेकिन अब आप बहुत टाइम से ये कह रहे हो कि क्या यार ये ही, अ, आना जाना, काम करना, खाना पीना, सो जाना, कुछ समथिंग न्यू, ऐसे आइडियाज़ आपके मन में आ रहे हैं कि समथिंग कुछ न्यू करना है। वो क्यों क्या करना है ये भले ही आपको ना पता हो, लेकिन आपकी सोल ट्रांसफॉर्मेशन चाहती है और वही ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए अभी आप ना आपकी जो फुल मून की एनर्जी है, ये फुल मून साइलेंस की तरफ लेके जा रहा है। और जैसे ही ये फुल मून गुजरेगा, आफ्टर फुल मून के एक या दो दिन के बाद इतनी सारी चीज़ें आपकी लाइफ में ऐड होंगी, बहुत पॉजिटिव। ये ट्रांसफॉर्मेशन ज़रूर है, लेकिन ये पॉजिटिविटी का ट्रांसफॉर्मेशन है, जो कि जो काम आप बहुत टाइम से खींच रहे हैं, या एक, अ, कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, जैसे कि आपने बहुत टाइम से एक होता है ना कि बोझा ढो रहे हैं, डेली का घिसा पिसा काम करना, लेकिन अब ये नहीं होगा। अब आप अपने उसके साथ में कुछ ऐसा क्रिएट करोगे, कुछ क्रिएटिव साइड आपकी ऐसी आएगी जो डिवाइन चाहता है, जो डिवाइन आपके थ्रू रिलीज़ करवाएगा, या आपके थ्रू डिवाइन वो काम या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो दुनिया में आना चाहती है, वो काम अब आपके होंगे। यानी कि अब आप एक ऐसी चीज़ से जुड़ोगे जहां आपको चाहे उसका एक परसेंट नॉलेज रहा हो या नहीं रहा हो, लेकिन आप उस चीज़ से जुड़ पाएंगे जो अब तक आप नहीं जुड़े हैं। I hope मैं आपको क्लियर से समझा पा रही हूँ कि मैं ये कहना चाह रही हूँ सिर्फ कि ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, पॉजिटिविटी का हो रहा है, लेकिन ये ट्रांसफॉर्मेशन ऐसा नहीं है कि उथल पुथल मचाएगा। ये ट्रांसफॉर्मेशन है कि आपको एक न्यू वर्जन बनाएगा, आपको एक इम्पैक्ट के रूप में लेके आएगा। आप जो स्टार सीट है तो आपको रियल रेज में लेके आएगा, रियल स्टार्स में लेके आएगा, रियल, अ, जो आपकी, अ, फ्रिक्वेंसी है उस फ्रिक्वेंसी को बहुत हाई करेगा, राइट। तो ये चीज़ जो है ट्रांसफॉर्मेशन जो हो रहा है ये बहुत ही, अ, बहुत ही अच्छे के लिए हो रहा है, ठीक है। तो इसमें आपको घबराना नहीं है। फिर दूसरी बात मैं फिर कहना चाहूँगी कि जो कांटेक्ट में है वो और जो कांटेक्ट में नहीं है वो, ये दोनों ही एनर्जी एक न्यू वर्जन में चेंज होंगी। न्यू वर्जन से मतलब है कि अब तक आप ओल्ड पैटर्न पे अपने रिलेशनशिप को चलाते आ रहे थे, या एक, एक मेंटल आपने सेट कर रखा था, एक, अ, मतलब कुछ चीज़ें आपने लिमिटेड में रखी हुई थी, अ, मतलब माइंड की, सोच की, या कोई दरिया दे, अ, क्या कहते हैं उसको, अ, वो एक सीमा आपने खींच रखी थी अपने आप में या अपने दरमियाँ, तो वो चीज़ जो है वो आपकी कट ऑफ होने वाली है। अब आप दोनों के रिलेशनशिप में ना एक नयापन आएगा। जो चीज़ आपकी रिलेशनशिप में एक ऊब पैदा कर रही थी, एक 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 भागने जैसा मन हो रहा था समथिंग मैस्कुलिन का या फेमिनिन का, वो चीज़ यहाँ पे परमानेंटली ख़त्म हो रही है। यानी कि परमानेंट आपकी उस चीज़ से आप उभर रहे हैं, यानी कि अब ना तो फेमिनिन भागेगी ना मैस्कुलिन भागेगा। तो इसका रीज़न सिर्फ इतना है कि हायर एनर्जी, जैसे आपने पिछले इन कुछ दिनों में अपने आप पे ध्यान दिया है, अपने आप पे सेल्फ फोकस हो गए हैं, अपनी एनर्जी को हाई किया है, ऐसे ही अगर आप अपनी एनर्जी पे फोकस होते हैं, अपनी इनर सोल पे फोकस करते हैं, अपने इनर जो आपका पार्टनर है उसकी सोल और आपकी सोल से एक सेंटर पॉइंट पे लेके आते हैं, उसे एक बैलेंस क्रिएट करते हैं, तो आपकी लाइफ में आप दोनों की जो सोल की जो डेप्थ है वो बाहर आएगी और आप एक न्यू वर्जन में एक दूसरे के साथ में आएंगे और जो लॉन्ग टाइम का आपका सेपरेशन है वो एंड होगा और जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में है उनका कभी भी सेपरेशन नहीं होगा। तो अगर आप अपने सेपरेशन को ठीक करना चाहते हैं या अपने आप को ठीक करना चाहते हैं तो अपने आप को बैलेंस रखना होगा। खासकर इस फुल मून के आफ्टर दो या तीन दिन तक आपको बहुत ज़्यादा बैलेंस और बहुत स्टेबल रहना होगा। और थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि आपके मन में हमेशा ये थॉट आते हैं और सभी लोग बोलते भी हैं कि न्यू मून फुल मून पे हमारी एनर्जी जो है स्विंग करती है या फिर हम बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन में जाते हैं। ऐसा नहीं है, हर चीज़ का कंट्रोल हमारे हाथ में है। फुल और न्यू मून और फुल मून हमारी जो भी एनर्जी होती है उसे इम्ब्रेस करती है। अगर आप नेगेटिविटी में या टॉक्सिक या फिर लो में हैं तो उसे वो हाई कर देगी, आपको और डल कर देगी। अगर आप पॉजिटिविटी में हैं और आप हायर एनर्जी में हैं तो उस एनर्जी को और इम्ब्रेस कर देगी। तो आपके ऊपर है, तो आपकी एनर्जी का रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में है, तो आप अपने आप को चलाइए, आप चीज़ों को मत चलना, आई मीन और किसी चीज़ पे एनर्जी को नहीं चलाने दीजिए अपने आप को। अगर आप अपने आप को थोड़ा सा बैलेंस करके रखते हैं तो ये जो दुनिया की जो चीज़ें जो आपको अभी रोकने का काम कर रही हैं वही चीज़ें आपको सपोर्टर बनेंगी। तो बस थोड़ा सा आपको बैलेंस करना होगा, अपने आप पे ध्यान देना होगा। और जो लगता है कि रिलेशनशिप वाले लोग या energy new moon and full moon की एनर्जी आपको रोकती है या आपको पर्जिंग वगैरह ऐसा कुछ होता है, तो ये जो है वो आपको हेल्प करेंगे, बल्कि आपकी एनर्जी को इम्ब्रेस करने में हेल्प करेंगे। बस इसका थोड़ा सा जो काम आपको करना है, अपने आप को परफेक्ट बैलेंस पे रखना है और ख़ुद को और अपने पार्टनर को फील करना है अपने अंदर, राइट। तो अपने आप में फिक्स करनी है अपनी एनर्जी को और बाहर की चीज़ों में या बाहर के थॉट में एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है। जितना अपनी एनर्जी को अपने भीतर लगाओगे उतना ही आप इम्ब्रेस की एनर्जी में आओगे, उतना ही आप एक न्यू वर्जन की एनर्जी में आओगे और उतना ही आप यूनियन की तरफ आओगे, ठीक है। तो ये है आज की चैनलिंग। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुई हो। अगर हुई है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में मैं आ, फुल मून से, यानी कि जो हमारा फुल मून आने वाला है, आई I mean mean, कल ही है फुल मून, तो मैं आपको ग्यारह दिसंबर से मैं एक सेवन डे की छोटी क्लास रख रही हूँ, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें करेंगे, जिसमें आपका रिलेशनशिप, आपके कार्मिक्स, आपके पास्ट लाइफ कर्मा के जो चीज़ बाउंड हैं वो रिलीज़ होंगे, आपके सेवन चक्रास हील होंगे, बैलेंस होंगे, और उनमें अगर जो ब्लॉकेज की वजह से आपका मनी मनी प्रॉब्लम हो रहा है या रिलेशनशिप प्रॉब्लम हो रहा है, जो जो भी आपका चक्रा ब्लॉक है उसकी वजह से, तो उसे हम हील करेंगे और उसे एक्टिवेट करेंगे। तो इन सब पे बहुत सारी चीज़ें होंगी, सात दिन का टूल रहेगा। अगर आप चाहते हैं मेरे साथ जुड़ना तो प्लीज़ मुझे आ, मेरे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कीजिएगा और हम क्लासेस शुरू करेंगे। क्लास का टाइम रहेगा शाम को, I mean eight thirty to nine रहेगा, ठीक है, वन हाफ रहेगा। तो जो भी आपका इंटरेस्ट हो तो आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और बाकी मैं इसका पोस्ट में डाल दूँगी। और मैं बहुत जल्दी आप सबके लिए बहुत बड़ा और बहुत ही अच्छा ऑफ़र लेके आ रही हूँ ट्वेंटी फाइव के लिए, यानी ट्वेंटी फाइव क्रिसमस पे बहुत सारी सारी सबके लिए जो लोग नहीं कर पाते हैं किसी वजह से बहुत सारी चीज़ों को, और ऑफकोर्स सबकी लाइफ में मनी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बहुत लोग होते हैं जिनको हेल्प की ज़रूरत होती है, तो मैं उन सब के लिए बहुत सारे ऑफ़र्स लेके आ रही हूँ। तो जो भी आपका मन हो उनमें से कोई भी ऑफ़र्स आप सेलेक्ट करके अपनी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इसी के साथ चलती हूँ, बाय बाय।